नमस्क्राइर कोड़ बुतली एजुकेशन में आपका हार्दिक स्वागत है मैं पंकर शेरावा तुबस्तित हूँ आपके सामने महतपूर जानकरी लेकर थोड़े से मैं पहले सवाल देखने को मिल रहा था काफी विद्यारती कह रहे थे कि फश्टेर के लिश्ट आने के बा सेकंड लिश्ट आएगी एक तो सवाल यह है मैं लिश्ट और वेटिंग लिश्ट जो सरकारी कोलेज में यूजी एडमिशन की प्रोसेस अभी चल रही है उसमें मैं लिश्ट और वेटिंग लिश्ट आई भी है उसके डॉकुमेंट्स वेरिफिकेशन फीस जमा हो रहा है तो वहाँ पे सवाल निकल के हया रहा है क्या सेकंड लिश्ट आएगी जिसका नहीं हुआ वेटिंग लिश्ट वरे कन्फ्यूज है कि वह फीस जमा करवा है एक निकरवा है डोकूमेंट जमा करवाइक निकरवा है ऐसा बी सवाल उनका देखने को मिल रहा है सारी चीज़े किलियर हो जाएंगी आज एक नोटी स्कोर देखने को मिला कि खाली सीटों पर फोरम उसकी भी डेट आईगी भी लिया कि इस डेट से मतलब कि आपके फोरम यहां पर चालू है तो काफी सवाल है कन्फूज हो रहे हैं काफी विध्जारती सारी चीज़े एक ही समय में आपको यहां पर एक ही वीडियो में मिलने वाली है एक सवाल और है कि मैन लिष्ट हो जिसका वेटिंग लिष्ट में नाम है डोकुमेंट्स वेरिविकेशन जिन्नों ने करवा दिया जिन्होंने करवा दिया जमा अब उनको इंतजार है कि हमारा एडमिशन कंफर्म कब होगा मेन वालों का तो कंफर्म हो जाएगा चलो ठीक है उनका पहले मैन लिश्ट में था वेटिंग वालों कब होगा कंफर्म उसका भी बताने वाला हूं सब्जेक्ट कौन-कौन से सब्सक्राइब नाम नहीं है उसके लिए विजनकरी जानकरी अविलेबल है तो जान रखें वीडियो बहुत इंपोर्टेंट होने वाला है सरकारी कोले यूजी अडमिशन दोजार तेज को लेकर बिल्कुल इग्नोर नहीं करेंगे एक वीडियो देखेंगे सारे सवाल चतम हो जाएंगे जान है बात करते हैं सरकारी कोले यूजी एडमिशन दोजार तेजिस जिसमा भी मैर लिष्ट और वेटिंग लिष्ट में नाम करेंगे ये इदियान रही है वो विद्यारती, फिस्टियर के विद्यारती, जो नोंने 12 अभी पास करके फिस्टियर का फोरम बराता, इसका लिष्ट में नाम है, मैन और वेटिंग में, दो अगस्त दो हजार तेहीस तक, डोकुमेंट्स वरिफिकेशन और फीस जमा करवा देंगे, डोकुमेंट्स किसी डोकुमेंट्स की कमी है, तो कोई दिक्कत निया, आपका application लग जाता है, उसमें 15 दिन का समय देखने को मिल जाएगे, को TC नहीं है, किसी के पास, जो भी application नहीं है, डोकुमेंट्स वरिफिकेशन लगा जाना, हो जाएगा कामरा, लेकिन documents वरिफिकेशन करवाना है, का पास तो मुलनिवास नहीं है, कोई एक अदिक्कत है, TC नहीं है, कोई एक अप्लिकेशन लगा तो, TC जब आएगे, तब जमा करवा देना, 10-15 दिन का समय दे रहा है, अभी भी बता रहा हूँ ना, 2 अगस्त, 2023 तक आपका यहां पर documents, verification, fees जमा होने वाला है, मैं list और waiting list दोन आप जोको मैं समझा देता हूं सारी चीजे, man list और waiting अना, जिसका man list में है, जिसने documents verification करवा दिया, face जमा करवा दिया, उसका final admitted list में नाम आ जाएगा, यह जान रखो, ठीक है, जिसका man list में नाम है, जिसका man list में नाम है, जिसका man list में नाम है, जान रकड़ा, फिर से बता थोड़ा सा confuse हो जाएंगे, विध्यारती यहां पर की, man list में जिसका नाम है, जिसने documents और face जमा करवा दी, 2 अगस्ट 2023 तक जिसका भी मतलब की, जिसने नहीं करवा रखते हैं, जिसने पहले करवा रखता है, जिसने पहले करवा रखता है, जिसने पहले करवा रखता है, वो जिसने नहीं करवा रखता है, जिसका भी नाम है वेटिंग लिष्ट में, उसको भी विया documents और face जमा करवानी पड़ेगी, अंतिम्ठी होने वाली है, 2 अगस्ट 2023 तक, लेकिन क्या सारे confirm हो पाएंगे, क्या सारे इस final admitting list में जाएंगे, यह सीटो के हिसाफ़ जिसने होगा, जिसने नहीं जमा करवाएंगे, काफी लोगों का अलग जगर पे आगया, महाराजा, महाराणी, और भी बहुत से college, किसे का CUT का pending चल रहा होगा, वहाँ पे हो सकता है, तो काफी विद्यारती है, जो sure होगे, कि मुझे वहाँ पे admission मिल सकते है, तो government college से admission निकाल लेंगे, य में जो documents verification निकरवा है, या फिर कोई fees जमा नहीं करवा है, उसके जगा waiting वाले उपर चलते जाएंगे, जान लोग, confused नहीं होना है, जान रखें, तो waiting वालों को भी documents और fees जमा करवानी है, जान रखें, दो अगस्त दो हजार तेईस अंदिम जुती होने वाली है, confused नहीं हों उनका confirmation कब होगा, जो पहले जमा करवा दिये, और हम जमा करवाएंगे, उनका 4 अगस्त को जान देखें, अगर date नहीं बढ़ती है, अगर कोई नया schedule जारी नहीं होता है, जो पहले आया होगा है, उसके हिसाब से, मुझे लगता नहीं है कि यहापर schedule बदलेगा, क्योंकि का फाइनल एडमिशन, वो यहाँ फी पता चल जाएगा, यहाँ चार अगस्त होजार देखें, इसको, तो मैं लिश्ट का सवाल, यहाँ तक के सारे सवाल के लिए हो जाने चाहिए, इसको देखने को मिलेगे, अब आप कहेंगे कि फाइनल एडमिटे लिष्ट क्या हम सब्जेक्ट आपको अलोट हुए है, यहाँ लिष्ट कब देखने को मिलेगी, पांच अगस्त को, पांच अगस्त दो हजार तेईस को शाम तक आपके को मिल जाएगी, नोटिस बोड़ पर, विश्या वैं वर्ग, वर्ग मतलब section आपका अलोट हो जाएगी, कौन से section में है A में है, B में है, C में है, अब section भी subject wise होते हैं, किसी का subject मानो political history हिंदी है, उसका section अलोगा, political English literature, जोगरोफी है, तो उसका section अलग होगा है, जान रखे, जान रखना, subject alert होंगे, और उसके बाद में बड़ग alert यह पांच अगस्त दो होजार तेईस को हो जाएगा, यहाँ त अब करने लगे है, कि वे विद्जारती, जिनका man में और waiting में नहीं आया, क्या second list आएगी क्या, तो भईया एक चीज़ बता देता हूं, second list नहीं आती है, गोवर्मेंट पोलेज में second list नहीं आती है, बहुत पहले आती थी, 3-4 साल पहले आती थी, लेकिन अब क्या कर दिया गया, कि पहले तो man और waiting साथ में निकाल देता है, पहले क्या man ही आती थी, waiting आती थी फिर उसके बाद में, लेकिन आप क्या करने लगे है, कि man के साथ में waiting निकल गया आती है, तो अगर एक चीज़ तो अगर सीटे खाली होती, तो forum की बात करूँ, तो यहाँ पे waiting में ही बहुत कम चांस होता है, AWS की सीटे जरूर कही न कहीं खाली देखने को मिल जाती है, बात करूँ, बीकोम की सीटे अधितर पोलेजों में खाली रती है, तो जो खाली सीटे बच जाती है, वो बहुत कम संख्या में होती है, वहाँ पे forum लगने के लिए आएगा notice एध्यान जिस उन्हें जिन्होंने पहले फोर्म लगा रखा है, लगाया जिसका नाम नहीं आया, उनका इस प्रोसेस से related कोई भी काम नहीं होने वाला जान रखें, कोई उन्तजार नहीं करना है कि बाई सेकंड लिस्ट आएगी कि नहीं आएगी, वो ले इस पे डिपेंड करता है कि मैन और वेटिंग लिष्ट में मालो की वेटिंग वाले भी सारे कनफरम हो गए, फिर भी खाली सीटे रह गई, तो फिर जिन लोगों का पहले बचा वजन उनको एड कर लेंगे वो, द्यान रहें, जिनका पहले नहीं आया मैन और वेटिंग में तो उनको एड़ कर रहें, पहले साथ कि सीटे खाली रह जाते हैं, वेटिंग लिष्ट पूरी कनफरम होने के बाद में पहले सीटे खाली रह गई, तो द्यान लगों को वहां से पूलिष्ट में डिपेंड करता है कि उनको लेते हैं, यह चीज़े होता है, क्योंकि वेटिंग लिष्ट में तो ने 500 500 नंबर तक की वेटिंग है, वो भर जाती है सीटे आना, वेटिंग के बाद में साली तो वेटिंग कर्फरम भी नहीं होती है, यह बात होगी, सेकंड लिष्ट नहीं आएगी, जान लगों, अब बात करते हैं, खाली सीटों पर फोरम, यह हमें कैसा पता चलेगा कि खाली स यहां ने पहले फोरम लगाया ही नहीं है, इस प्रोसेस में, वो जान लखें अगस्त say आपके खाली सीटों पर फोरम टाया पाइंगे, 3 अगस्त से आपके खाली सीटों पर सुरूं के. है तो जहां से आप पूरम बढ़ते ना उसमें जब सटय करेंगे आप ब्यकुम ऐखने को तो सारी चीज़े आपको देखने को मिल जाएंगी ऐसा सो एडी के मातिम से उसका वीडियो बना दूंगा विया तीन तारीक को जब शुरू होगा तो बता दूंगा और बाकि आपके कोलेज से भी पता चल जाएगा जान रखना अगर डैस डैस वहां पर खाली है जान रखना प्रक्रायार कि उसके बां है जैरे अगरे इसन पर जन पर आखना सोर्कारी बहुत से सवाल चल रहे से सारे सवाल मैं कोई सो सब्सक्राइब जान आपके एक्जाम में होने वाले गया स्पीपर तक सारी जानकर यह आपको इस चैनल के मादब से मिलने वाली है नियुकक noon के वाला है 35 चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बहुत इंप्रोटेंट होने वाला है अपना सवाल लिख देंगे जो भी बत चुका है इसके अलावा जो भी सवाल आपका बत चुका है ना लिख देंगे और एक सवाल आता है देखने को मिलती है, बहुत से PDF अफिलिबल हो जाते हैं, इसका जो ओफिशल नोटिफिकेस हैं, खाली सीटों के फोरम अगरा का, कब आईगी फाइनल इस टेवी से आपको इस स्क्रीन पर मैं दिखा रहा हूँ, यह सारे देखने को मिल रहे हैं, यह सारे आपको PDF जो हमारे ट करे देखने को मिल रहे हैं, लाइखने को घोता है, यह सारे विलिबला सी अविल्य